क्रिस्त के प्यारे भायों और बहनों आज का सुसमाचार में इश्व हमें बता रहा है कि इश्व ने उसको सिश्यों से यह संदेश दिया था यह संदेश हम आज का सुसमाचार में लेना चाहिए हमारा जीवन यह संदेश आनबव करना चाहिए इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ संदेश यह है इश्व ने उसको सिश्यों से यह बताया मैं दकलता हूँ और तुम डालियों हैं डालियों हों जो जो इश्व से रहता है और इश्व जिसमें रहता है वही बहुत फलता है इसलिए इश्व हम में रहता है और हम इश्व में रहता है हम बहुत फल रहते हो इसलिए दोस्तों इसलिए क्रिस्ट के ब्यारे भायों और बहनों आज आज में से इश्व में रहो और इश्व आपको आप में से रहता है उसके कारण हम दोग बहुत फलता है प्रित्वी पर संसार पर इसलिए हर रोज कोशिश करो इसलिए इसलिए में रहते रहना करके रहना करके शुक्रिया झाल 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 झाल